तो हेलो हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने वाला हूँ एक खतरनाक सा एयरबेस, वो भी अपने survival world में। और ये रहे हमारे दो अनमोल रतन, तो उनमें से सारा सामान ले लेते हैं जो जो मुझे एयरबेस बनाने के लिए ज़रूरी है। यहाँ पे मेरा एलाइट्रा पड़ा है और भी डेकोरेशन का सामान पड़ा है। ऐसे डेकोरेशन का सामान तो मेरी इन्वेंट्री में भी बहुत ज़्यादा पड़ा है, पर फिर भी मैं सामान डेकोरेशन का ले लेता हूँ और वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होने वाला है। तुम एक बार देखो खाली। टॉर्च वापस रख देता हूँ, मेरे को नहीं लगता यार मैं टॉर्च लगाऊंगा ऐसे इतने मस्त बेस में। यहाँ पे थोड़ी वेन्स पड़ी है और ब्लू वूल चाहिए, अपन ब्लू बेड लगा देंगे उसमें। और इसमें कुछ काम का पड़ा है ना, इसमें कुछ काम का नहीं लग रहा जो मेरे डेकोरेशन में काम आए। और सामने है वॉन्डरिंग ट्रेडर, तो चलो देख के आते हैं ये क्या बेच रहा है। ए रुक जा, छोड़ो, ए भाग का ना, इधर देख, देख ले भाई क्या बेच रहा है ये बता दे। फूल पत्ते और ये यार 5 एमराल्ड की कोई फिश बेचता है। कोई ना, चलो मैं सबसे पहले एक अच्छी सी जगह सोच रहा हूँ। मैं सोच रहा हूँ इसको सी कोस्ट के यहाँ पे बनाऊँ तो मस्त मज़ा आएगा। नीचे MLG भी करेंगे, नीचे सैंड होगा। यहाँ पे बनाऊँ कि इसके आगे वाले आइसलैंड पे बना दूँ। ब्रिक्स ना, ब्रिक्स नहीं, डार्क ओक प्लैंक से चाहिए। मैं सोच रहा हूँ यहीं पे बना लेते हैं, आगे थोड़ा चल के। ये क्या मेरे थोड़ा कनेक्शन में रहेगा, वो थोड़ा आगे रहेगा, एकदम मिडल ऑफ the सी। तो चलो ये रहा, मैं पहुंच चुका हूँ अपने आइसलैंड पे। चल भाई ऊपर चल रहा। और यहाँ पे तो बारिश होना भी स्टार्ट हो गई, तो अच्छा अपन ट्राइडेंट से उड़ भी पाएंगे। बढ़िया है बढ़िया है। और एकदम सेंटर में बनाऊंगा मैं, ये एक, ये दो, ये तीन, हाँ यहाँ पे बराबर है। उस साइड को भी जाऊंगा तो वहाँ से भी MLG होगी, यहाँ से भी होगी। तो चलो डार्क ओक प्लैंक से बिल्ड करना स्टार्ट करते हैं ऊपर की तरफ को। यहाँ से ब्लॉक लगा देता हूँ के, तो ये हमने फर्स्ट ब्लॉक लगा दिया सेंटर में। ये सेकंड, एक सेकंड, मैं सोच रहा हूँ डार्क ओक से तो हम पूरा बिल्ड बनाएंगे ही, तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना दूसरे प्लैंक से बनाया जाए। रुको, ऐसे क्या होगा, हमारा बिल्ड मिक्स नहीं होगा यार, ऐसे नीचे से बिल्ड अलग लगेगा, ऊपर अलग लगेगा। तो जितने थे मैं सारे के सारे ऊपर लेके जाऊंगा और फटाफट से कर लूँगा। और ये क्या, हर तरफ बिजली भी गिर रही है। ओ भाई साहब, ये बिजली मेरे ऊपर गिर गई तो कहाँ जाऊँगा मैं, तो घर बनने से पहले ही बिगड़ जाएगा ये तो।
ये अब इस साइड से मुझे कितना बाहर की तरफ रखना है और उस साइड से कितना बाहर की तरफ रखना है वो सोचना। तो सोच रहा हूँ 5 5 ब्लॉक्स का रखना चाहिए, नेदरराइट ब्लॉक नहीं। डार्क ओक लॉक के प्लैंक्स बना लेता हूँ फटाफट से। एक स्टैक यहाँ हो चुका है और एक स्टैक यहाँ बनने वाला है। ओके, एक स्टैक ये और हो चुका है और अभी भी हमारे पास इतना सारा पड़ा है, लेकिन फिर भी और हमें वो चाहिएगा। तो मैं सोच रहा हूँ 1 ये 2 3 और ये 4 4 ही हुआ है यार। ये ऐसा एक और अपने को करना पड़ेगा। मैं 5 6 की सोची थी मेजरमेंट, वही सही है। और ये 5 ये यार अच्छा है। यहाँ पे अभी जस्ट थंडरबोल्ट मेरे एक और ब्लॉक आगे लगाया होता तो गिर जाता। तो नहीं, यहाँ पे मैं 7 रखने की सोच रहा हूँ। इस साइड को 7, वहाँ से 5, 5 और यहाँ से एकदम क्रॉस कर लेना है। थोड़ा छोटा एरिया लग रहा है पर बिल्ड करें फिर पता चलेगा। और अभी हमें सेम 5 का लेवल लेके उस साइड को भी बिल्ड करना है। तो इसको फटाफट से फिलअप कर देता हूँ मैं। और जहाँ बीच में मैंने ये खाली जगह रखी है वहाँ पे हम लगा देंगे ग्लास, ताकि हमें पूरा व्यू मिलता रहे कि ऊपर क्या हो रहा है, नीचे क्या हो रहा है। और इसके भी एक स्टैक प्लैंक बना लेते हैं ताकि बीच में से बॉर्डर डिवाइड करने में मज़ा आएगी। 1 2 3 और ये 4। ऐसा ही सेम डिज़ाइन अब मुझे उस साइड को बनाना है। और एक ये एक्स्ट्रा लग गया तो इसको हटा देता हूँ मैं। तो यही सेम डिज़ाइन बना के मैं मिलता हूँ तुमसे एक सेकंड में। हाँ तो चलो, मैंने दोनों साइड सेम डिज़ाइन बना लिया है। अब हमें एक और डिफरेंट तरह का डिज़ाइन बनाना है उस तरफ को। तो चलो उस तरफ को भी बिल्ड स्टार्ट करते हैं। हमारा बेस बड़ा होगा सही में, इतना छोटा नहीं होगा जितना तुम लोगों को लग रहा है। इस साइड को भी मैं सोच रहा हूँ वही 5 लेके ही चलते हैं, 5 का एरिया ही, ताकि एक जैसा हो तो मज़ा आएगा। कि इतना लंबा बहुत है, तो वहाँ तक फटाफट से मैं खींच के लेके जाता हूँ।
Bob the Builder. करके दिखाएंगे। Bob.
अब यहाँ से बीच से भी एक लाइन कनेक्ट कर लेता हूँ जैसे उन दोनों साइड से की थी।
रोली के साथ ने बढ़ाया हाथ। बॉब और साथी मस्ती में मगन, मिलजुल के करते हैं काम खत्म।
ओके, तो यहाँ से ये लाइन कनेक्ट हो चुकी है मेरी। अब ऐसा ही सेम टू सेम करना है मुझे उस साइड को भी।
Bob the builder.
Okay, तो मेरा पूरा स्क्वायर रेडी हो चुका है। और अब यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कुछ ना डिफरेंट डिज़ाइन बनाया जाए, वहाँ पे सेम सेम अच्छा नहीं लगता। तो मैं अब तुम लोगों को दिखाता हूँ मैंने कैसा डिफरेंट डिज़ाइन बनाया वहाँ पे।
मैं निंजा हथौड़ी आ गया।
तो चलो मैं आ चुका हूँ वापस ऊपर, और ये डिज़ाइन बाकी रह गया अभी तक। वो तो मैं तुम्हारे साथ मजाक कर रहा था। और मेरे पास वुड तो बहुत सारे पड़े हैं। मैं वापस पहले अपना चेस्ट प्लेट पहन लूँ, पता चला मैं नीचे गिर गया और सीधा ऊपर। और यहाँ से मैं साइड से डार्क ओक प्लैंक लगा दूंगा ताकि ये लाइट और डार्क कलर का कॉम्बिनेशन एकदम मस्त लगेगा। ओके, तो बस मेरा डिज़ाइन रेडी होने वाला है। 1 2 3 4 5, ये मेरा डिज़ाइन हो चुका है रेडी। और मैंने रात भर मेहनत करके उसको भी सेम कर दिया, क्योंकि रात को तो यहाँ पे इतने ऊंचाई पे तो कोई मॉब आने वाला है नहीं। तो अब बस अब मुझे यहाँ पे जो वॉल्स है वो रेडी करनी है। चलो फटाफट से वॉल्स रेडी करना भी स्टार्ट कर लेता हूँ मैं। 1 2, एक सेकंड, 2 ही हुई है ना? ओके ओके सही है। 1 और ये 2 3 4 5, 5 हो जा। ओके 6 और ये 7। मेरे हिसाब से 7 की हाइट बहुत होगी, वहाँ पे 5 है तो। और इतना नीचे से मैं वो पहुँच नहीं पाऊँगा, तो कोई ना, पहले यहाँ पे पूरा मैं फ्रेम बना लेता हूँ एक, उसके बाद जाके नीचे से जो खाली एरिया रहेगा उसको भी भर दूंगा मैं। ओके, तो मेरा फ्रेम भी रेडी हो चुका है। अब बस नीचे चल के मैं यहाँ से MLG हो जाए, इतना ऊपर से नीचे नहीं गिरना। ओके, ये रहा फ्रेम रेडी हो चुका है। अब बस बीच में फिलिंग करना बाकी है, तो उसको भी फटाफट से कर लेते हैं लास्ट पिलर बना के। यहाँ से मैं ले लूँगा सैंड, क्योंकि मैंने तुम्हें याद हो तो मैंने बताया था कि मेरे को एक पूरी वॉल ग्लास की बनानी है, और ग्लास हमें मिलेगा कहाँ से, वो होगा सैंड से। तो फटाफट से तोड़ देते हैं और मैं मिलता हूँ सीधा तुमको यार इसको बंद करके ग्लास कर में रेडी करके।
ओके, तो मैं आ चुका हूँ अपनी फर्नेस के वहाँ और लावा फार्म के वहाँ। तो मैंने यार रख ली थी अपनी फर्नेस और यहाँ पे फ्यूल डालूँ ताकि ये फटाफट से ग्लास में रेडी हो जाए। और यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही लाइट है तो मेरे को नहीं लगता एक भी मॉब स्पॉन होने वाले। और एक फर्नेस मैंने ले ली अपने वो बेस के लिए रखने के लिए। तो जब तक यहाँ पे हो रहा है मेरा काम, मैं वहाँ पे भी अपनी सैंड रख के आता हूँ। मैं 2 स्टैक तोड़ के आया हूँ, एक स्टैक मैंने यहाँ रखा है, एक स्टैक मैंने वहाँ रखा है। एक ब्लॉक से बचा भाई अभी, नहीं तो मैं नीचे सीधा खड्डे में गिरता। चलो फटाफट से चलते हैं अपन वहाँ पे। और हाँ, ये यहाँ पे एक्स्ट्रा ब्लॉक्स लगे हुए, जब तक वो रेडी हो रहा है ये एंड में भी ऐसा एक्स्ट्रा ब्लॉक्स नहीं रहेंगे। ये थोड़ा दूर बना दिया है। और यहाँ पे मैंने अपनी फर्नेस रख दी है और तब तक मैं ये वुड भी और काट के लेके आ चुका हूँ। तो तब तो हमने सिर्फ एक साइड की वॉल कंप्लीट की थी, अभी 2 और साइड की बाकी है। 2 साइड ग्लास की वॉल, 2 साइड वुड की वॉल। इसे भी फटाफट से कंप्लीट करता हूँ मैं। ओके, तो ये हमारी वॉल बन के रेडी हो चुकी है, बस एक ब्लॉक लगा दिया मैंने। अब मैं ग्लास देखने यार, मेरे ग्लास रेडी हुए कि नहीं सैंड से। तो ये रही मेरी फर्नेस, इसमें कितने ग्लास है? इसमें तो अभी सिर्फ 11 ग्लास ही हुए। कोई ना, 11 तो 11 यहाँ पे लगा के तो चले। हमने फिर वहाँ पे भी एक और फर्नेस रखी है, उसमें भी देखेंगे कितने ग्लास रेडी हो चुके हैं। तो इन ग्लास को भी मैं फटाफट से लगा देता हूँ। और यहाँ पे सिल्क टच की पिकेक्स आगे रख देता हूँ ताकि मेरा ग्लास एक गलत लग जाए तो नॉर्मल पिकेक्स से तोड़ूंगा तो मेरा ग्लास टूट जाएगा। और इसमें बहुत स्लो स्लो ग्लास आ रहे हैं यार। भाई मैं कब से खड़ा था, मैं वहाँ से ग्लास लेके आया, तब तक मैंने सोचा कि जब तक ग्लास रेडी हो रहे हैं तब तक मैं स्टेयर्स लगा देता हूँ यहाँ पे, नहीं तो ऊपर कैसे जाऊँगा मैं। और यहाँ पे लगा दिया मैंने एक फाइनल ट्रैप डोर जिससे ये बंद हो गया। और वहाँ से नीचे से मैं 17 ग्लास लेके आया था और यहाँ पे हो चुके 49 ग्लास, ये बढ़िया है। तो अब मेरी एक साइड की बिल्डिंग तो पूरी तैयार हो जाएगी। और इसको पहले मैं कवर अप कर दूँ वरना नीचे गिर जाऊँगा मैं। और इस साइड को तो मैं कवर अप कर ही चुका हूँ। कि अब बस यहाँ पे 2 ग्लास लगाने और हमारी एक ग्लास वॉल तैयार है। और एक वहाँ पे वुड की वॉल लगानी है जो कि मैं अभी 1 सेकेंड में लगा दूंगा। और अब यहाँ पे लगाने की है बस एक ग्लास की वॉल, जो कि मेरे पास 61 ग्लास पड़े हैं, इतने में आराम से काम हो जाना चाहिए मेरा। और ये कंप्लीट भी हो चुकी है, हमने कर दिया MLG। और ये आ गए हम नीचे। अब इसमें कितने ग्लास ब्लॉक बाकी रहे? सिर्फ 2। इन सबको बनाने में कितना टाइम ज़्यादा है वो मुझे पता है। और अब बस हमें अपना रूफ डिज़ाइन करना बाकी है और थोड़ा बहुत नीचे का इंटीरियर भी बाकी है अभी। तो चलो फटाफट से मैं चलता हूँ रूफ पे पहले, और वहाँ पे सोच रहा हूँ मैं ग्लोइंग बेरीज ही ऐसा कुछ लगा दूँ।
तो ऊपर लगानी पड़ेगी डर्ट, फिर डर्ट को कन्वर्ट करना पड़ेगा मुझे उसमें क्या बोलते हैं मॉस ब्लॉक में। ये मेरी डर्ट यहाँ पे कंप्लीट, और यहाँ पे लगा दूंगा मैं एक बीच में मॉस ब्लॉक, और इस साइड को भी डर्ट कंप्लीट कर देते हैं। और मैं बोन मिल तो लाया ही हूँ, उससे मैंने पूरा मॉस ब्लॉक में कन्वर्ट कर दिया। अब यहाँ पे लगा देता हूँ मैं ग्लोइंग बेरीज, तो मेरे पास 4 है जो कि बहुत है। उसके बाद अपन बोन मिल से इसको और ग्रो कर देंगे। कहाँ गया, मेरे पास 61 बोन मिल पड़े अभी। और इससे आ रहा है ना भाई एक अलग ही लुक, तुम देखो एक बार, पूरे रूम में लाइट ही लाइट हो चुकी है। और एक नीचे गिर गई है मेरी, यार ऐसा मत गिरा करो, मेरे कितने रिसोर्स का वेस्टेज होता है। कोई ना, चलो इन सबको एक एक करके फटाफट से ले लेते हैं। और अब बस मुझे इतनी सी रूफ पे बस ग्लोइंग बेरीज ही ग्लोइंग बेरीज लगाना है और कुछ नहीं करना। तो ये पूरा मैं सोच रहा हूँ रूफ फिलहाल के लिए भरी दूँ ग्लोइंग बेरीज से, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो फटाफट से एक सेकंड में ये भी करके मिलता हूँ तुमसे। तो ये भी भर दिया मैंने पूरा ग्लोइंग बेरीज से, और ये क्या चमक रहा है और मस्त लग रहा है। अब मेरे को यहाँ पे बनाना है एक ग्रीनलैंड और एक एक्वेरियम। तो उसके लिए भी सबसे पहले मैं एक बेड लगा देता हूँ यहाँ पे, ताकि मैं सोऊं तो कभी दिक्कत ना हो। यहाँ पे भी अपने पास एक बेड होना चाहिए, एक क्राफ्टिंग टेबल है और एक फर्नेस है। खाने पीने का भी पूरा बंदोबस्त है यहाँ पे अपने पास। मैं सोच रहा हूँ इन दोनों डिज़ाइन के बीच में लगा दूँ एक बेड। ऊपर ही मेरी ग्लोइंग बेरीज भी लगी हुई है और अजेलिया लीफ से पूरी रूफ कवर हो जाएगी। और यहाँ पे डर्ट लगा के फटाफट से यहाँ पे भी इसको मॉस ब्लॉक पे कन्वर्ट करना है मुझे। और यहाँ पे लगाने फिर और बहुत सारे प्लांट्स। और ये मेरा एक्वेरियम भी रेडी है, तुम लोग रेडी है इसका फाइनल लुक देखने के लिए। और यहाँ पे एक नीचे उतर के लगा देता हूँ। ओके, तो मेरा एक्वेरियम भी रेडी हो चुका है। यहाँ पे एक्स्ट्रा जो ग्लास के ब्लॉक्स है वो तोड़ देता हूँ मैं। और यहाँ पे मैंने एक छोटा सा गार्डन बनाया है जहाँ से मैं अपना पानी ले लेता हूँ। ओके, ये मेरा एक्वेरियम बन गया, ये मेरा गार्डन बन गया। यहाँ पे खाने पीने सोने क्राफ्टिंग की हर जगह की है, हर चीज़ जो तुम्हें चाहिए भाई। और यहाँ पे पूरी रूफ भी मैंने कवर कर ली है। अब मुझे तुम लोग बताओ यार, तुम लोगों को ये कैसा लगा। और यहाँ पे मैंने इसके ऊपर लगाने की कोशिश की यार, ये ग्लोइंग बेरीज पर वो लग नहीं रही थी, तो मैंने बोला ठीक है चलो जैसा लग रहा है वही अच्छा है। तो यहाँ पे दो लगा के इसके बाजू बाजू में सोच रहा हूँ मैं ग्लोइंग बेरीज लगा दूँ, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मेरे पास वैसे भी 10 ग्लोइंग बेरीज और पड़ी है, एक और ये दो, और ये खुद ही ग्रो हो जाएगी तो मेरे को उसकी टेंशन नहीं कि ग्लो बेरी इसमें नहीं आया है, क्योंकि मेरे पास बोन मिल ख़त्म हो चुका है। तो चलो ये फाइनल सिनेमैटिक शॉट, चलो बाय बाय।